नमस्ते, मैं एक कंफर्टेबल Gaming Chair ख़रीदने की सोच रहा था, लेकिन मैंने ऑप्शंस देखे तो वर्टा गियर की एक चेयर है और काफ़ी सारे ब्रांड्स हैं जिसकी चेयर है, हरमन मिलर की एक बहुत महंगी वाली चेयर है। लेकिन ये सब खर्चा करने के पहले मैंने सोचा कि एक छोटी सी आइडिया करके देखे, कुछ एक्सेसरीज ऑर्डर करके जो ऑलरेडी मेरे पास एक दो कुर्सी पड़ी है, तो इसको ही थोड़ा मॉडिफाई करके फिर देखते हैं कैसे लग रहा है। अगर कंफर्टेबल लगा तो काम चल जाएगा इससे ही। तो मैंने एक दो प्रोडक्ट्स ऑर्डर किए हैं जिसको अनबॉक्स करते हैं, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो ये दो प्रोडक्ट्स अनबॉक्स करेंगे। ये एक Memory Foam और कूलिंग जेल की कुशन है जो सीट पे रख सकते हैं, और ये एक Back Massager है। तो देखते हैं अनबॉक्सिंग करके। ये सॉफ्ट है और इसके बीच में एक ब्लू जेल है जो कूलिंग का पैड है, और इसके ऊपर एक कवर लगा है जो शायद वॉशेबल रहेगा। दिखाता हूँ। तो इसके ऊपर ये कवर है और इसके अंदर ये पिलो है। ये सिंक इन हो गया और ये इसने मेरे एस का शेप ले लिया है। ठीक ठाक लग रहा है, डेफिनेटली ज़्यादा कंफर्टेबल लग रहा है। चलो अब बैक रेस्ट जो Back Massager है उसको अनबॉक्स करते हैं। इसके अंदर भी एक छोटा सा कुशन है नीचे सीट के लिए। इसको कनेक्ट करके देखते हैं इसको। ये पूरा बैक मसाज कर रहा है ऊपर से लेके नीचे तक। बहुत स्ट्रॉन्ग और अच्छा मसाज है, मज़ा आ रहा है सच में। ये बहुत अच्छा मसाज दे रहा है और एकदम रिलीफ है। सिर्फ ये इतना थोड़ा ज़ोर से मसाज दे रहा है तो मैं आगे स्लिप हो रहा हूँ ऐसे सीट पे। फिर से एक बार ट्राई करते हैं। इसको अभी तक मैंने फिक्स नहीं किया है, सिर्फ रखा है ऐसे। अच्छा है, काफ़ी अच्छा है। देखो अब ये चालू है और ये, लेकिन माइक में इतना आवाज़ नहीं आ रहा तो इससे डिस्टर्ब नहीं होगा। मैं इसको चालू रख सकता हूँ रिकॉर्डिंग करते वक्त। अरे मस्त है ये, परफेक्ट एडिशन। इसमें एक रिमोट है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ये रिमोट में अलग अलग फंक्शंस है।
तो ये रिमोट में अलग अलग फंक्शंस है। इसमें लिखा है डेमो, पावर बटन है, full back massage, upper lower या फिर सीट का वाइब्रेशन, और एक हीट के लिए भी बटन है। तो ये ऐसा है, काफ़ी अच्छा लगा मेरे को। आज के लिए बस इतना ही और मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye for now.